Hello and welcome friends, code blocks पर C language सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है C programming तो आज के इस वीडियो में क्या सीखेंगे तो यहाँ पर सबसे तले तो empty file हम ले लेते हैं यहाँ पर सबसे तले हम बनाएंगे main function तो यह बना लेते हैं main function क्योंकि यहीं से तो आधार शेला रखे जाती है किसी भी program की त्री language में तो यह हमने बना लिया main function और यहाँ पर int type का यहाँ पर मैं क्या करूँगा error type का data type लेते हैं ए ठीक है और यह जो square bracket है आम तो पर इसे हम खाले ने चोड़ते हैं लेकिन यहाँ पर हम इसे खाले चोड़ते हैं और इसके अंदर क्या store कराते हैं यहाँ पर मैं लिखता हूँ programming क्या लिखता हूँ programming तो यह लिख दिया मैं को open करता हूँ और यहाँ पर क्या देता हूँ percent c ठेक है और यहाँ पर क्या करता हूँ यहाँ पर मैं देता हूँ a और a में क्या print करवा हूँगा जरा ध्यान दीजेगा यहाँ पर मैं a 2 print करवा रहा हूँ तो जरा ध्यान दीजेगा यहाँ पर क्या print होके आएगा तो दीखे एरेक indexing 0 से start होती है तो यह p हो गया 0 यह हो गया 1 और o हो गया 2 यहाँ पर o ही print होका रहना चाहिए तो चलिया यह देखते है इसको एक बार चलाते हैं इहां से compile करवाए तो यह कमपाइल करवाते हैं वक्त ही हम इसे save करेंगे ठीक है तो यह पर इसे save किया मैंने dot c लगा करके ठीक है यह हो गया तो यह successfully compiled होगया है अब यहां से जीरो लिखा इस बार, यह ओ नहीं है, यह 0 है, तो यहाँ पर P print होना चाहिए, तो एक बार चलिए चलाते हैं, इसको देखते हैं क्या print होता है, तो यहाँ पर इसको compile करवाया, देनियां से run करवाया, तो यह अब देखिये P ही print हो रहा है, तो यानि कि array के indexing हमेसा कहां से start हो यह बात याद रटकिएगा ठीक है